Hello friends, welcome to Madhav dresses. Madhav dresses में आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है। आज की वीडियो में हम बनाएँगे बहुत ही प्यारी सी लड्डू गोपाल जी की बहुत ही सुंदर सी ड्रेस। और फ्रेंड्स, ये एक रिक्वेस्टेड video है। इस डिज़ाइन की मैंने पहले एक ड्रेस की वीडियो अपलोड की हुई है, वो इससे अलग है लेकिन शेप बिल्कुल एक जैसी है। तो मेरे पास कमेंट आया था कि आप इसको छः नंबर में बनाना सिखाइए। तो उस वीडियो में मैंने चूड़ी की मदद से आपको बेस कट करना सिखाया हुआ है और वहाँ पर जो ड्रेस बनाई है वो तीन नंबर कान्हा जी की है, वो चार नंबर को भी आराम से आ जाएगी। आज जो ड्रेस बनाएँगे वो हम छः नंबर कान्हा जी की बनाएँगे, लेकिन उसे आप पाँच नंबर को भी आसानी से पहना सकते हैं। तो चलिए फ्रेंड्स, video स्टार्ट करते हैं। ड्रेस बनाने के लिए सबसे पहले देखिए हमें बुकरम पेस्टिंग का बिल्कुल एकदम से चौकोर पीस लेना है। और इस चौकोर पीस का जो मेज़रमेंट होगा यहाँ पर देखिए साढ़े ग्यारह बाई साढ़े ग्यारह, बिल्कुल एकदम से चौकोर पीस हमने लिया है। अब इसको हम देखिए यहाँ से एक बार ऐसे फोल्ड करेंगे मिला करके इस तरह से, फिर इसके बाद एक बार फिर से फोल्ड करेंगे। दो फोल्ड हमने कर लिए हैं। इसके बाद एक तीसरा फोल्ड भी करेंगे। यहाँ से देखिए ऐसे इसको हम कर लेंगे, ठीक है। उसके बाद अब हम एक चूड़ी लेंगे और देखिए चूड़ी की हेल्प से हम यहाँ पर मार्क लगाएँगे। अब देखिए ये हमारी चूड़ी थोड़ी छोटी है तो हमें क्या करना है, यहाँ पर हमें पहले थोड़ा सा ऐसे आइडिया से यहाँ पर मार्क कर लेना है, यहाँ से देखिए इस तरह से। और फिर इधर चूड़ी को मिला करके यहाँ से थोड़ा सा मार्क इस तरह से लगा लेंगे हम। और उसके बाद देखिए यहाँ से मेज़र करेंगे, यहाँ से मेज़र करेंगे, ये सवा पाँच इंच है। और यहाँ से देखिए, यहाँ से मेज़र करेंगे तो यहाँ से देखिए ये पौने पाँच इंच है। तो यहाँ पर भी हमें सवा पाँच इंच पर ही मार्क लगाना है। अब देखिए इसको हम यहाँ पर ऐसे रखेंगे गोलाई में और हमें यहाँ से पहले इसकी ऐसे गोलाई कर लेनी है। गोलाई करने के बाद अब इस मार्क को हम यहाँ ऐसे मिला देंगे जो हमने मार्क लगाया था सवा पाँच इंच का, और इस मार्क को हम यहाँ पर ऐसे मिला देंगे। इस तरह से देखिए ये गोलाई हो गई है। अब इस गोलाई की हम कटिंग कर देंगे। यहाँ से देखिए हमें ये इस तरह से कट करना है जो हमने मार्क लगाया है, इस मार्क से ऐसे आराम आराम से इस गोलाई को इस तरह से हमें कट करना है। यहाँ से देखिए ये मार्क थोड़ा सा हमारा यहाँ से था तो थोड़ा सा नीचे से हम इसको देखिए इस तरह से कट करेंगे ऐसे।
देखिए, अब इसकी गोलाई बिल्कुल बराबर है। अब इसको खोल करके देख लेते हैं। ये देखिए, ये इसकी शेप की कटिंग हो गई है। अब हम इसे अस्तर के कपड़े के ऊपर रखकर चिपका देंगे। तो यहाँ पर देखिए, ये शाइनिंग वाली साइड है, इसको हम चिपकाएँगे। और यहाँ पर देखिए, इसका जो ये डायामीटर कट हुआ है, ये देखिए बारह इंच है, जो कि छः नंबर का होता है। हमने साढ़े ग्यारह लिया था और ये बारह से थोड़ा सा ज़्यादा है, तो हम इसे पाँच नंबर और छः नंबर दोनों को पहना सकते हैं। अब देखिए, ये अस्तर का हम एक कपड़ा लेंगे और इस कपड़े को ये शाइनिंग वाली साइड कपड़े के ऊपर रखेंगे और इसको अच्छे से पेस्ट कर लेंगे। पहले हम इसकी कमर कट करेंगे, उसके बाद कपड़े के ऊपर इसको चिपका देंगे। तो यहाँ से देखिए, लगभग एक इंच की हमें पौना इंची की कमर कट करेंगे छः नंबर के लिए। तो यहाँ से पौना इंची पर मार्क करेंगे और इसकी हम ऐसे गोलाई करके इसकी कटिंग कर देंगे। कमर कट करने के बाद अब देखिए, हमने ये एक अस्तर का कपड़ा लिया है और यहाँ पर इससे थोड़ा सा हमने बड़ा कपड़ा कट किया है। और देखिए, ये वाला कपड़ा भी हमने कट किया है और इसको हम यहाँ पर इसके ऊपर उल्टा रख देंगे इस तरह से और फिर उसके ऊपर हम ये बेस रखेंगे। तो देखिए, हमने इस तरह से इसको बड़ा कट किया है और पहले हम इसको पिनअप कर लेंगे। यहाँ से देखिए, इस तरह से पिनअप कर लें, जिससे कि सिलाई लगाते वक्त फिर ये कपड़ा हिलेगा नहीं, अच्छे से सेट रहेगा और हमारी सिलाई इधर उधर नहीं होगी। तो इस तरह से पिनअप करने के बाद अब देखिए, ये जो जितने भी गोल सर्कल हैं सबकी किनारी पर हमें एक एक सिलाई लगानी है। पहले किनारी पर एक सिलाई लगाएँगे जिससे कि ये अच्छे से सेट हो जाएगा। फिर उसके बाद एक सिलाई हम यहाँ पर साइड में ऐसे लगाते जाएँगे। देखिए इस तरह से चारों तरफ हमें इसी तरह से सिलाई लगा करके इसको तैयार करना है। अब देखिए, इसके ऊपर हमने यहाँ पर दो सिलाई लगाई है। एक हमने बिल्कुल किनारी पर बुकरम के ऊपर लगाई है जिससे कि ये अच्छे से सेट हो गई है, और एक सिलाई हमने देखिए चारों तरफ इस तरह से इसके ऊपर लगाई है। इसके बाद हम क्या करेंगे, इसको यहाँ से देखिए इस सिलाई के यहाँ से हम इसको ऐसे कट करते जाएँगे। ये सिलाई बचाते हुए हमें कट करना है। इसी तरह गोल सर्कल हमें कट करते जाना है। सिलाई हमारी कटनी नहीं चाहिए, इस चीज़ का हमें ध्यान रखना है। ये देखिए इस तरह से करते हुए सारी गोलाई के ऊपर हम इसी तरह से कट करेंगे। अब देखिएगा फ्रेंड्स, हमने इसकी कटिंग कर ली है और यहाँ पर देखिए मैंने इसके ऊपर तीन सिलाई की है। एक सिलाई तो मैंने बुकरम पेस्टिंग के ऊपर की है और एक मैंने देखिए यहाँ पर अलग से की है, और फिर एक सिलाई मैंने इसके बराबर बराबर बुकरम पेस्टिंग के बराबर बराबर लगाते हुए सारी गोलाई पर इस, इस तरह से की है। देखिए इस तरह से मैंने यहाँ पर तीन सिलाई कर ली है, जिससे कि ये बहुत अच्छे से सेट हो जाएगा और इसमें देखिए कहीं से भी कोई दिक्कत नहीं होगी। अब हम इसको यहाँ से देखिए एक साइड से ऐसे मोड़ देंगे। जो हमारी ये गोलाई है, गोलाई के बीच का जो स्पेस है, यहाँ से हमें इसको कट करना है। तो यहाँ से देखिए बिल्कुल सेंटर में से इसको ऐसे हम कट कर देंगे।
और कट करने के बाद अब हम इसको पलट लेंगे। तो देखिए यहाँ पर पहले तो हमें ये कमर की कटिंग कर लेनी है। यहाँ से इस तरह से इस कपड़े को कट करके निकाल देना है इस तरह से। अब हमें इसको पलटना है तो यहाँ से देखिए इस साइड से करेंगे हम इसको और ये अस्तर वाला कपड़ा ऐसे पकड़ लेंगे और इसको हम धीरे धीरे आराम आराम से देखिए सारी गोलाई जो हमारे ये कर्व हैं, इनको हम आराम आराम से देखिए इस तरह से पलटना है हमें। बहुत धीरे धीरे से इसमें ज़्यादा हमें प्रेशर नहीं लगाना है। इस तरह से एक एक कर्व को हम पलटते जाएँगे और इसको ज़्यादा खींचना भी नहीं है, नहीं तो सिलाई पर से कपड़ा खिंच जाएगा। अब इसको देखिए, ये वाला कर लेंगे ऐसे धीरे धीरे सारे कर्व को आराम से पलट लेंगे। एक बार लगता है थोड़ा सा मुश्किल, लेकिन जब हम करते हैं तो ये बहुत आसानी से हो जाता है। अब धीरे धीरे से इसको हाथ से, हल्के हल्के हाथ से ऐसे प्रेस करके इस बुकरम को हम सेट कर लेंगे। जो बुकरम पेस्टिंग है, इसको ऐसे सीधी साइड पलट लेंगे और देखिए यहाँ पर हर एक कर्व के अंदर ऐसे हमें हाथ दे करके इस तरह से इनको खोलते जाना है। सिर्फ दो मिनट लगेंगे इसको करने में, कोई ज़्यादा टाइम नहीं लगेगा और बहुत आसानी से ही हो जाएगा। इससे पहले हमें क्या करना था, देखिए हम एक चीज़ भूल गए, जो ये सारे कर्व थे हमें यहाँ पर बीच में कट के निशान लगाने थे। तो सॉरी फ्रेंड्स, वो मैं भूल गई लगाने, उससे ये आराम से पलट जाएगा। यहाँ पर हमें बीच में ऐसे कट के निशान लगाने हैं जिससे कि ये फिर आसानी से पलट जाएगा। देखिए ये दूसरा कर्व है तो यहाँ पर भी हम ऐसे ही कट का निशान लगा लेंगे ऐसे, और हमें लास्ट तक नहीं लगाना है, जहाँ तक हमारी सिलाई है सिलाई को बचा करके हमें कट लगाना है। अंदर से देखिए कट लगाने के बाद ये अच्छे से पलट करके सेट कर लिया है हमने। अब इसके बाद ये जो ओपन साइड है यहाँ से यहाँ तक हम चारों तरफ इसकी सिलाई लगाएंगे और सिलाई लगाने के बाद फिर देखिए हमें एक लेस लेनी है और इस लेस को लेकर हम देखिए यहाँ पर हमें इसको लगाना है। यहाँ से ऐसे रखते जाएंगे, गोलाई में धीरे धीरे घुमा करके इसको सिलते जाना है। इस तरह से हमें पूरे घेरे पर इस लेस को अटैच करना है। जब हम यहाँ पर आएंगे तो यहाँ से थोड़ा सा इसके ऊपर ऐसे देखिए इस तरह से वी शेप बना देंगे इसकी। वी शेप बना करके फिर इसको गोलाई में इस तरह से लगा देंगे। तो चारों तरफ इसके हम इसको ऐसे सिल करके तैयार करेंगे। यहाँ पर देखिए हमने इसके चारों तरफ लेस को लगा लिया है और इसके बाद हम देखिए इसको यहाँ से क्या करेंगे, यहाँ से मेज़र करेंगे। ये हमने ढाई इंच पर ऐसे देखिए एक मार्क लगा दिया है। यहाँ से भी ढाई इंच नाप लेंगे यहाँ से भी ढाई इंच और यहाँ से भी ढाई इंच इस तरह से हमने देखिए गोलाई पर इस तरह से एक मार्क किया है। इस पर हमें पट्टी अटैच करनी है फ्रिल बना करके। तो यहाँ पर देखिए मैंने येलो कलर का ये कपड़ा ले लिया है और इसकी चौड़ाई ली है हमने तीन इंच, क्योंकि हमने ढाई इंच पर मार्क लगाया है। थोड़ा सा हमें ये नीचे से मोड़ना है, इस तरह से हमने तीन इंच चौड़ी पट्टी ली है और यहाँ पर मैंने पूरे अर्ज़ की इसका बड़ा अर्ज़ था, दो पट्टियाँ को कट किया है। दो पट्टी कट करने के बाद इसको नीचे से देखिए ऐसे बारीक बारीक थोड़ा सा मोड़ लेंगे, दो बार ऐसे मोड़ेंगे और इस पूरी पट्टी पर सिलाई लगा लेंगे। अब हम इसमें प्लेट्स बनाएँगे तो देखिए हमें यहाँ पर ऐसे गहरी गहरी प्लेट बनानी है और थोड़ा सा गैप रखना है हर एक प्लेट के बीच में। देखिए कम से कम हमें इतना गैप रखना है और इस तरह से प्लेट बनाते हुए ऊपर सिलाई लगाते हुए जाएँगे और पूरी फ्रिल को हम सिल लेने के बाद देखिए यहाँ पर अटैच करेंगे जो हमने ये वाला मार्क लगाया है। जितनी भी ये लंबाई है इंच टेप से इसको नाप लेंगे और उतनी लंबाई की हम ये फ्रिल बना करके तैयार कर लेंगे। फिर इसको यहाँ पर ऐसे रखते हुए और पूरे घेरे पर इसको सिल लेंगे। फ्रिल को हमने देखिए यहाँ पर ऐसे अटैच कर लिया है। अब इसके बाद यहाँ पर देखिए जो ये स्पेस है हमें इसे कवर करना है। तो यहाँ से इसको मेज़र करेंगे तो देखिए ये सिलाई तक यहाँ पर डेढ़ इंच से एक पॉइंट एक्स्ट्रा है। तो हम नेट की पट्टी कट करेंगे दो इंच की, यानी कि दो इंच चौड़ी। तो यहाँ पर देखिए मैंने ये नेट की पट्टी को कट किया है और यहाँ पर मैंने दो इंच चौड़ी पट्टी ली है। और पूरे अर्ज़ की हम दो से तीन पट्टी लेंगे क्योंकि हमें बहुत गहरी गहरी और पास पास फ्रिल बनानी है। तो यहाँ पर भी देखिए ऐसे ही हम फ्रिल बनाएँगे। अब इस फ्रिल में हमें गैप नहीं रखना है, एक के ऊपर एक ऐसे करते जाना है, बिल्कुल पास पास हमें गहरी गहरी प्लेट्स लगानी है। और इनको हम ऐसे प्लेट्स बना करके सिल लेंगे और सिलने के बाद जैसे हमने देखिए यहाँ पर अटैच किया है सिलाई करके, ऐसे ही इस कमर पर इस फ्रिल को हम अटैच कर लेंगे। तो चलिए इतना काम कर लेते हैं। इस फ्रिल को लगाने के बाद अब हम दोनों साइडों को यहाँ पर रिबन से ऐसे लॉक कर देंगे और इनको लॉक करने के बाद फिर हम इसमें नेफा लगाएँगे। नेफा लगाने के लिए हमने चार इंच चौड़ी पट्टी को कट किया है और इस पट्टी को ऐसे डबल कर देंगे। डबल करने के बाद थोड़ा सा फोल्ड करेंगे और फोल्ड करके उल्टी साइड से इसको यहाँ से ऐसे रखना शुरू करेंगे। तो यहाँ से देखिए कमर पर ऐसे हमें घुमाते जाना है और पूरी कमर पर इस पट्टी को इस तरह से अटैच कर लेना है। अब हम इसके अंदर डोरी लगाएँगे। यहाँ पर देखिए इस पट्टी को एक बार फोल्ड कर देंगे, उसके बाद अंदर हम इसके ऐसे डोरी रखेंगे और फिर दोबारा से फोल्ड करेंगे। इस तरह से नेफा बनेगा। दो दो बार फोल्ड करते जाना है और इस पर हमें सिलाई लगा लेनी है। तो इस तरह से ये नेफा बन करके तैयार होगा। अब देखिए नेफा बन करके तैयार हो गया है। इसके बाद हम इसकी चोली बनाएँगे और पहले चोली बना करके बाद में इस ड्रेस को डेकोरेट करेंगे। तो अब देखिए चोली बनाने के लिए हमने यहाँ पर दो पट्टियों को कट किया है। दोनों फैब्रिक में से हमने एक एक पट्टी कट कर ली है और इसकी लंबाई है देखिए यहाँ पर नौ इंच, इस पट्टी की लंबाई भी यहाँ पर देखिए नौ इंच है और इसकी चौड़ाई है यहाँ पर देखिए सवा दो इंच। अब इन पट्टियों को हम देखिए ऐसे डबल करके इसके ऊपर सिलाई लगा देंगे और यहाँ से टिश्यू रिबन से लॉक करेंगे। ऐसे ही इस पट्टी को करना है, सिलाई लगा करके टिश्यू रिबन से लॉक करना है।
अब इन दोनों पट्टियों को हम ऐसे रखेंगे एक दूसरे के ऊपर और यहाँ से वी शेप में सिलाई लगा देंगे। और सिलाई लगाने के बाद इसको खोल लेंगे ऐसे और नीचे की साइड से टिश्यू रिबन से लॉक कर देंगे। इस तरह से ये चोली बन गई है। और अब देखिए फ्रेंड्स, मेरे को चोली की लंबाई थोड़ी ज़्यादा लग रही है तो हम इसको यहाँ पर नौ की जगह देखिए सात, साढ़े सात इंच ही लेंगे। थोड़ी सी वैसे हम लंबी ही रखते हैं चोली, लेकिन सात इंच भी काफ़ी है। तो हम जो एक्स्ट्रा चोली है इसको यहाँ पर इस तरह से देखिए कट कर देंगे। अब इस वक्त देखिए ये चोली की लंबाई काफ़ी है छः नंबर कान्हा जी के लिए और पाँच नंबर को भी आराम से आ जाएगी। चलिए अब हम ड्रेस को डेकोरेट कर लेते हैं। तो देखिए फ्रेंड्स, बहुत ही प्यारी हमारी ड्रेस बनी है। इसको अभी डेकोरेट भी करना है। डेकोरेट करने के बाद बहुत सुंदर लगेगी। तो आने वाले त्योहारों पर जन्माष्टमी है, राधा अष्टमी है और कृष्ण जी की छठी है, उस पर भी हम पीले रंग की ड्रेस बनाते हैं। किसी पर भी आप इस ड्रेस को बनाकर अपने कान्हा जी को पहना सकते हैं। अब देखिए ड्रेस को डेकोरेट करने के लिए हम छोटी चाँद बूटी लेंगे और यहाँ पर देखिए ये मैंने छोटे छोटे पेपर फ्लावर हैं, इनको लिया है। इनको हम देखिए कैसे करेंगे। यहाँ पर ये जो छोटी बूटी है इसको हम यहाँ पर देखिए इस तरह से रख देंगे और एक बूटी को हम यहाँ पर ऐसे रखेंगे नीचे की साइड से और इसके ऊपर हम एक फ्लावर को यहाँ पर ऐसे पेस्ट करेंगे। फिर उसके बाद थोड़ी दूरी पर फिर एक ऐसे बूटी रखेंगे, फिर एक ऐसे बूटी रखेंगे और फिर इसके बीच में एक फ्लावर को ऐसे पेस्ट कर देंगे। तो इस तरह से हम इसको डेकोरेट करेंगे। तो देखिएगा फ्रेंड्स, डेकोरेट करने के बाद कितनी प्यारी ड्रेस बन करके तैयार हुई है। और इसकी जो पगड़ी है मैं आपको नेक्स्ट video में बताऊंगी, तब तक के लिए आप वेट करिएगा। और यहाँ पर देखिए ये इसकी चोली। तो अब एक बार हम ड्रेस कान्हा जी को पहना करके देख लेते हैं कि कैसी लग रही है कान्हा जी के ऊपर ये ड्रेस। तो देखिएगा फ्रेंड्स, ये है हमारी आज की ड्रेस। देखिए बहुत ही प्यारी ड्रेस बनी है और बहुत ही सुंदर लगी है कान्हा जी को ये ड्रेस पहनाकर। देखिए इसका लुक बहुत ही सुंदर है। आने वाले फेस्टिवल्स पर आप इस ड्रेस को ज़रूर ट्राई करें। और ये एक रिक्वेस्टेड video है, जैसे कि मैंने आपको पहले ही video में बता दिया है। एक सब्सक्राइबर हैं, उनकी डिमांड पर आज मैंने इस video को आपके साथ शेयर किया है। तो आप सब एक बार ज़रूर इस ड्रेस को बनाएं और मुझे कमेंट बॉक्स में कमेंट करके ज़रूर बताएं। तो फ्रेंड्स, नेक्स्ट video में फिर मिलेंगे। तब तक के लिए आप मेरे चैनल को सब्सक्राइब करिए, बेल आइकन प्रेस करिए, जिससे कि हर video की नोटिफिकेशन आपके पास सबसे पहले पहुंचेगी। नेक्स्ट video में फिर मिलेंगे, तब तक के लिए राधे राधे।